जय माता दी दोस्तों, Puja Shaktti में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है घर में रखी हुई खंडित मूर्ति या पिक्चर्स जो होती हैं या कैलेंडर्स होते हैं, कई बार उस पर भगवान के चित्र होते हैं और वो फट गई होते हैं, तो इन सभी को घर में रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए। देखिए, वास्तु के अनुसार अगर आप सभी जानते होंगे तो घर में जो नकारात्मक एनर्जीज होती हैं, नेगेटिव एनर्जीज होती हैं, वो कई पुराने रखे सामान के कारण जो है बढ़ने लगती हैं। अगर आपके घर में टूटा रखा शीशा है या किसी प्रकार के कोई ऐसे इलेक्ट्रॉनिक सामान है जो कई समय से बंद पड़े हैं, तो वो जो है मुख्य रूप से आपके घर में नेगेटिव ऊर्जाओं को बढ़ाने का काम करते हैं और उनके कारण जो है आपके घर में नकारात्मकता बढ़ती है। ठीक उसी प्रकार से अगर आपके घर के मंदिर में कोई भी ऐसा कोई पिक्चर रखा है जो काफ़ी समय से पुराना हो गया है, किसी तरीके से खंडित हो गया है, फट गया है या पानी लगने के कारण अगर उसमें सीलन आ चुकी है, तो आपको तुरंत जो है उनका विसर्जन करके उनके स्थान पर कोई नई मूर्ति या पिक्चर रखनी चाहिए। कई बार क्या होता है, जो भक्त होते हैं वो जब अपनी भक्ति करते हैं, कोई साधनाएँ करते हैं, तो कोई भी मूर्ति हुई, जैसे शिव पिंडी हुई या कोई ऐसी मूर्ति होती है, माता की मूर्ति हुई, दुर्गा माता की मूर्ति हुई, या कोई एक ऐसी पिक्चर होती है जिसके का जिनसे उनका लगाव जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, परंतु समय के कारण या कई बार केयर ना करने के कारण जो है वो मूर्ति कई बार खंडित हो चुकी होती है। चाहे उसके छोटे ही टुकड़े खंडित हुए हों, परंतु खंडित मूर्ति या पिक्चर घर में नहीं लगानी चाहिए, ना ही ख़ास तौर पर आपको अपने पूजा स्थान पर रखने चाहिए। ऐसा इसके पीछे का जो कारण होता है वो मुख्य रूप से होता है देवी शक्तियों का, क्योंकि जो सात्विक देवी शक्तियाँ होती हैं वो सभी जो हैं साफ सफाई वाले स्थान पर ही अपना जो स्थान है वो बनाती हैं। वो सात्विक जितनी भी चीज़ें होती हैं, जहाँ खुशबू होती है, साफ सफाई होती है, वहीं पर जो सात्विक एनर्जीज होती हैं या भगवान के, ईश्वर के जो अंश होते हैं वो विद्यमान होते हैं। अगर आप कोई सात्विक साधना कर रहे हैं, जैसे माँ लक्ष्मी हुई, विष्णु जी हुए, कृष्ण जी हुई, माँ दुर्गा, माँ काली, माँ सरस्वती हुई, बगलामुखी हुई, या किसी भी रूप में आप माता को पूजते हैं, और या आप शिव जी की आराधना करते हैं, शिव परिवार की आराधना करते हैं, गणेश जी की आराधना करते हैं, सात्विक कोई भी पूजा मंत्र पाठ करते हैं और उस समय पर अगर आपके घर में खंडित मूर्ति या पिक्चर होती है तो वो पूजा पाठ का जो असर है वो आपको नहीं मिलता है, ना ही उस मंत्र जाप का असर आपके जीवन में आपको दिखाई देगा।
अब इस
इसके साथ ही कई बार जब साधना क्षेत्र से लोग जुड़े हुए होते हैं तो वो कई सालों तक किसी माला के द्वारा मंत्र जाप करते हैं तथा वो माला जो है सही तरीके से ना रख कारण किसी भी कारण से टूट जाती है, तब उसके बाद भी वो अपने हाथ से उसे जोड़कर जो है उसमें मंत्र जाप करते रहते हैं। ऐसी अवस्था में आपको उस माला का जो है ग्रहण त्याग देना चाहिए। खास तौर पर जब हम महालक्ष्मी साधना या लक्ष्मी साधना करते हैं तो उस समय पर जब हम कमल गट्टे की माला लेते हैं तो उसे क्या होता है, कमल गट्टे की माला को आपको सदैव कपूर में रखना होता है, क्योंकि कई बार उसमें जो है छोटे-छोटे कीड़े पड़ जाते हैं या वो अंदर से माला जो है गल जाती है।
तो ऐसी अवस्था में अगर आप कमल गट्टे की माला से कोई भी साधना कर रहे हैं, जैसे महालक्ष्मी साधना हो या कोई भी साधना हुई, तो उस समय पर आपको उस माला को जो है हमेशा कपूर में रखना चाहिए ताकि वो माला खंडित ना हो जब तक आपकी साधना चल रही है। अगर आप उसे सालों साल तक जीवित रखना चाहते हैं तब भी आपको ऐसा ही करना होगा। परंतु किन्हीं वजहों से अगर आपकी जाप माला टूट जाती है या बिखर जाती है तो उसे आपको एक कपड़े में या किसी चीज़ में बटोर कर उसके बाद उसे जल में विसर्जित कर देना चाहिए। जल में जब आप कोई चीज़ विसर्जित करते हैं तो वो विसर्जन जो होता है वो खंडित नहीं माना जाता है, वो आपको सात्विक असर ही देता है, शुभ असर ही देता है। ठीक उसी प्रकार से कोई भी मूर्ति, कोई भी अगर फ़ोटो आपका खंडित हुआ है तो उसके स्थान पर आप नई मूर्ति, नया फ़ोटो लेके आएँ, उनकी स्थापना करें, उनमें प्राण प्रतिष्ठा करें, उसके बाद पूजा जाप करें और जो खंडित मूर्ति या फ़ोटो है उसे अपने घर से तुरंत आप जो है शुभ मुहूर्त पर विसर्जन के लिए ले जाकर विसर्जित कर दें। अब क्यों किया जाता है ऐसे? देखिए, गुरुओं द्वारा जो वाणी कही गई है उसमें ये बताया गया है कि जब कोई खंडित मूर्ति या फ़ोटो हम लगातार अगर उसकी पूजा करते हैं तो सात्विक जो चीज़ें होती हैं या जो दिव्य दृष्टि पाने के लिए हम कोई भी साधना करते हैं या आराधना करते हैं, उस समय पर जब हम सात्विक ऊर्जाओं को उसमें स्थापित करते हैं तो वो ऊर्जाएँ अपने आप ही खंडित वस्तु में से चली जाती हैं, क्योंकि सात्विक चीज़ें जैसे मैंने कहा सिर्फ शुद्ध स्थानों पर ही अपना जो विचरण है वो करती हैं या स्थान बनाती हैं। तो खंडित जो मूर्ति रहेगी या घर में जो टूटी चीज़ें रहती हैं उसमें हमेशा नेगेटिव एनर्जीज़ का वास होता है और जब आप उनकी पूजा आराधना शुरू करते हैं तो आपके घर में नेगेटिविटी बढ़ने लगती है। आप अगर गौर करेंगे, अगर आपके घर के मंदिर में जैसे आपने कोई कपड़ा आसन बिछा रखा है, गंदा हो रहा है, आप लोगों के दिए गंदे हो रहे हैं या आपका मंदिर बहुत ज़्यादा मैला कुचैला हो रहा है, फ़ोटो या मूर्ति के आप सफा साफ सफाई ढंग से नहीं कर रहे हैं, तो जितनी बार आप पूजा आराधना करेंगे उतनी बार आपके घर में जो है झगड़े होते ही होते हैं। क्यों? क्योंकि उस स्थान पर नेगेटिव ऊर्जाएं होती हैं, सात्विक ऊर्जाएं उस स्थान पर या देवी ऊर्जाएं उस स्थान पर आपकी पूजा को ग्रहण नहीं करती हैं। इसीलिए पिछले कई वीडियो में आपको बोल चुकी हूँ कि अपने पूजा स्थान को चाहे आप एक दिया लगाएं, आपने एक ही फ़ोटो रखा हो, परंतु उसे साफ सफाई के साथ, स्वच्छता के साथ रखें ताकि वहाँ पर जो आप पूजा आराधना कर रहे हैं वो केवल देवी शक्तियाँ ही ग्रहण करें। तो आशा है आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।